Political science and PublicAdministration की स्मार्ट स्टडी के लिए सब्सक्राइब करिए मेरा channel politicalscienceByDrShipraVarma and hit the bell icon for latest update of my videos. Hello dear friends, मैं डॉक्टर शिप्रा वर्मा स्वागत करती हूँ आपका अपने channel politicalscienceByDrShipraVarma में। आज के वीडियो लेक्चर में हम चर्चा करेंगे आगनासुत्त के बारे में और जानेंगे कि इसके अंतर्गत क्या बातें कही गई हैं जिन जो कि आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट फैक्ट्स हैं। इनके बारे में हम जानकारी प्राप्त करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो लेक्चर। आगनासुत्त बौद्ध धर्म का एक महत्वपूर्ण संवाद है। क्या है यह? बौद्ध धर्म का आगनासुत्त एक महत्वपूर्ण संवाद है जिसमें बुद्ध ने राजनीति व सामाजिक व्यवस्था से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी प्रदान की है। आगनासुत्त दीर्घ निकाय संग्रह का सत्ताईसवां सुत्त है। आगनासुत्त क्या है? यह दीर्घ निकाय नामक जो बौद्ध ग्रंथ है उसका सत्ताईसवां सुत्त है, जिसके अंतर्गत अग्गा का अर्थ होता है उत्पत्ति तथा सुत्त का अर्थ होता है व्याख्या। तो इस व्याख्या या संवाद, तो इस प्रकार से संयुक्त रूप से आगनासुत्त का अर्थ होगा उत्पत्ति से संबंधित संवाद। ठीक है, तो अग्गा आगनासुत्त दो शब्दों से मिलकर बना है, जिसमें से पहला शब्द है अग्गा और दूसरा शब्द है सुत्त, जिसका संयुक्त अर्थ होता है उत्पत्ति से संबंधित संवाद। ये सब पॉइंट्स आप लोग नोट डाउन करते चलिएगा, जो कि एग्जाम के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट फैक्ट्स हैं। इसके नाम के ही अनुरूप इसमें जीवन की उत्पत्ति, सामाजिक व्यवस्था की उत्पत्ति तथा जाति व्यवस्था की उत्पत्ति का वर्णन किया गया है। आगनासुत्त में किसका वर्णन किया गया है? जीवन की उत्पत्ति का, सामाजिक व्यवस्था की उत्पत्ति का तथा जाति व्यवस्था की उत्पत्ति का वर्णन किया गया है। देखिए, दीर्घ निकाय एक अत्यंत महत्वपूर्ण बौद्ध ग्रंथ था जो कि काफ़ी विस्तृत था। तो इस ग्रंथ का, दीर्घ निकाय ग्रंथ का जो सत्ताईसवां सूत्र है वो ही आगनासुत्त है, जिसके अंतर्गत हमें जीवन की उत्पत्ति, सामाजिक व्यवस्था की उत्पत्ति तथा जाति व्यवस्था की उत्पत्ति का वर्णन प्राप्त होता है। इस सूत्र में बुद्ध द्वारा दो ब्राह्मणों भारद्वाज और बसेठा को दिए गए एक प्रवचन का वर्णन किया गया है। किसका वर्णन किया गया है? जो भारद्वाज और बसेठा जो दो ब्राह्मण हैं उनको जो बुद्ध जी ने जो प्रवचन दिया था उसका वर्णन किया गया है, जो अपने परिवार और जाति को भिक्षु बनाने के लिए छोड़ देते हैं। भारद्वाज और बसेठा जो ऋषि थे, जो ब्राह्मण थे, वो अपने परिवार और जाति को भिक्षु बनाने के लिए छोड़ देते हैं। तो इसमें इसी का वर्णन किया गया है, बुद्ध द्वारा जो प्रवचन दिया गया है। क्योंकि ये दोनों ब्राह्मण बौद्ध धर्म संघ के सदस्य बनना चाहते थे, इसलिए उनको उनकी अपनी जाति द्वारा उन्हें अपमानित किया गया। बुद्ध उनके सम, उनके साथ संवाद करते हुए बताते हैं कि जाति और वंश की तुलना नैतिकता और धम्म की उपलब्धि में नहीं की जा सकती है। बुद्ध कहते हैं उनके साथ संवाद स्थापित करते हुए कि जाति और वंश की तुलना नैतिकता और धम्म की उपलब्धि से नहीं की जा सकती है, क्योंकि चार जातियों में से कोई भी साधु या भिक्षु बन सकता है और अरहंत यानी मोक्ष की स्थिति तक पहुंच सकता है। ठीक है, इसके बाद वह पृथ्वी की शुरुआत यानी ओरिजिन ऑफ वर्ल्ड और सामाजिक व्यवस्था यानी सोशल ऑर्डर के जन्म और इसकी संरचना यानी स्ट्रक्चर के बारे में बताते हैं, जिसके अंतर्गत जातियां भी शामिल हैं। तो बुद्ध जी का ये जो प्रवचन दिया गया है अगर दो ब्राह्मणों को, भारद्वाज और बसेठा का, इसमें इसी का वर्णन किया गया है। अब देखिए सुत्त का जो प्रारंभ होता है तो इसका जो फर्स्ट पार्ट है सुत्त का, उसके बारे में हम जान लेते हैं। तो सुत्त उस समय शुरू होता है जब बुद्ध सावट्ठी नामक मंदिर में रह रहे थे। उस समय दो ब्राह्मण भारद्वाज और बसेठा अन्य भिक्षुओं के साथ प्रशिक्षण ले रहे थे और संघ का सदस्य बनने के लिए प्रयत्न कर रहे थे। शाम को हमेशा की तरह बुद्ध अपने ध्यान यानी मेडिटेशन से उठते हैं और अपने आवास के पास खुले यार्ड में टहलते रहे थे, यानी टहल रहे थे बुद्ध जी। बसेठा अपने गुरु को टहलते हुए देखते हैं और वह अपने दोस्त भारद्वाज को बताते हैं और सुझाव देते हैं कि उन्हें बुद्ध से मिलकर धर्म की व्याख्या को सुनना चाहिए। इस तरह से वे दोनों महात्मा बुद्ध के पास जाते हैं और बुद्ध दोनों से पूछते हैं कि क्या उन्हें संघ में शामिल होने के कारण अपनी जाति और परिवार से अपमानित होना पड़ा। बुद्ध जी ने उन दोनों से पूछा, दोनों ब्राह्मणों से पूछा, किससे? अगस्त ये भारद्वाज और बसेठा से, कि क्या उन्हें संघ में शामिल होने के कारण अपनी जाति और परिवार से अपमानित होना पड़ा। तो बसेठा और भारद्वाज का उत्तर था कि उन्हें अपमानों की बाढ़ झेलनी पड़ी। वे कहते हैं कि अन्य ब्राह्मणों का कहना है कि ब्राह्मण जाति सबसे अच्छी होती है क्योंकि ब्राह्मण उच्च सामाजिक अधिकारों से परिपूर्ण व शुद्ध नस्ल के होते हैं और वे अन्य तुच्छ व निम्न जातियों के विपरीत भगवान ब्रह्मा के मुख से पैदा हुए हैं। जो ब्राह्मण जो हैं वो भगवान ब्रह्मा के मुख से पैदा हुए हैं, इसलिए जो ब्राह्मण जाति है वो अन्य जातियों से श्रेष्ठ है और बाकी अन्य जातियां जो हैं उनसे निम्न और तुच्छ हैं। इसलिए अन्य ब्राह्मणों की राय थी कि बसेठा और भारद्वाज इस अच्छी जाति और स्थिति को छोड़कर बहुत बड़ी मूर्खता कर रहे हैं। ये बता रहे हैं बसेठा और भारद्वाज नामक दो ब्राह्मण बुद्ध जी को बता रहे हैं कि उन्हें अपनी जाति द्वारा अपमानित होना पड़ा संघ में सम्मिलित होने के कारण। उनका यह भी कहना था कि सिर मुंडे तपस्वियों के साथ जाकर यह दोनों स्थिति में कम हो सकते हैं क्योंकि ये सिर मुंडे ब्राह्मण के पैरों से पैदा हुए हैं। ब्रह्मा के, क्योंकि जो सिर मुड़े हुए लोग हैं वो ब्रह्मा के पैरों से पैदा हुए हैं, पैरों से पैदा हुए हैं, इसलिए ब्राह्मण धर्म को छोड़कर, ब्राह्मण जाति को छोड़कर संघ में शामिल होना उनके लिए एक बड़ी, बहुत बड़ी मूर्खता का कार्य है। इस टिप्पणी के लिए बुद्ध उन्हें बताते हैं कि यदि उन्होंने ऐसी बातें कही हैं तो वास्तव में ब्राह्मण अपने अतीत के बारे में भूल गए हैं। बुद्ध जी इन दोनों की बातें सुनकर कहते हैं महात्मा बुद्ध कि अगर उन्होंने ऐसी बातें कही हैं तो वे वास्तविकता में अपने अतीत के बारे में भूल गए हैं।
क्योंकि वास्तविक तथ्य यह है कि ब्राह्मण जाति की महिलाएं गर्भवती हो सकती हैं, बच्चे को जन्म दे सकती हैं और अपने बच्चों की देखभाल भी कर सकती हैं। लेकिन मूर्ख ब्राह्मण सब कुछ देखते जानते हुए अभी भी कहते हैं कि वे ब्रह्मा के मुख से पैदा हुए हैं। बुद्ध उनकी आलोचना करते हुए कहते हैं कि इससे बड़ी और कोई मूर्खता नहीं हो सकती है, क्योंकि वे स्वयं को ब्रह्मा के मुख से पैदा हुआ मानते हैं और इस प्रकार से वो ब्राह्मण जाति या ब्राह्मण जाति से संबंधित या ब्राह्मण वर्ग की समस्त महिलाओं का अपमान कर रहे हैं। इसलिए ब्राह्मण ने के ये शब्द बिल्कुल असत्य हैं और वे जो कह रहे हैं वो ये कथन बिल्कुल असत्य है। बुद्ध ने कहा कि ब्राह्मण सत्य नहीं बोल रहे हैं और वे अपने इस भेदभावपूर्ण कार्यों और नीचता का भविष्य में जरूर से दुष्परिणाम भुगतेंगे। बुद्ध जी ने कहा कि वे इस प्रकार के असत्य वचन बोल रहे हैं, इस कारण उन्हें भविष्य में जरूर से दुष्परिणाम भुगतने होंगे। बुद्ध ने तब विस्तार से बताया कि यदि किसी भी जाति में से कोई भी व्यक्ति निम्नलिखित कार्य कार्य करता है, जैसे हत्या करना, चोरी करना, यौन दुराचार में शामिल होना, झूठ बोलना, किसी की निंदा करना, किसी को अपशब्द या बकवास करना, लालची, क्रूर और गलत धारणाओं का अभ्यास करने वाला व्यक्ति और हमेशा जो भी नकारात्मक कर्म करते रहते हैं, वे कभी भी सम्मान के योग्य नहीं हो सकते। वे अपने कर्मों से एक दिन मुश्किल में पड़ जाएंगे, चाहे उनकी जाति कोई भी हो, चाहे वो ब्राह्मण धर्म के हों, खटिया यानी क्षत्रिय धर्म वर्ग के हों, वैश्य यानी वैश्य वर्ग के हों या सुड्डा यानी शूद्र वर्ग के हों। वे चाहे जिस भी वर्ग के हों, जिस भी जाति के हों, अगर वो अनैतिक कर्म करेंगे, सदाचार वाले कर्म नहीं करेंगे, तो अंततः उन्हें भयंकर परिणाम भुगतने पड़ेंगे और एक दिन वे मुश्किल में पड़ जाएंगे। इन गलत कार्यों को करने वाले लोग बुद्धिमान व्यक्ति के नज़रों में हमेशा नीच ही बने रहेंगे और कभी भी आदर नहीं पा सकेंगे, चाहे वे ब्राह्मण ही क्यों ना हो। अगर वो ब्राह्मण वर्ग के हैं या ब्राह्मण धर्म के हैं या ब्राह्मण जाति के भी हैं, अगर वे इस प्रकार के नीचतापूर्ण कार्य करेंगे तो भी वे कभी आदर के पात्र नहीं होंगे। आगे बुद्ध जी कहते हैं कि देखा जाए, तार्किक रूप से अगर देखा जाए तो चारों जातियां यानी ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र नकारात्मक यानी अवगुण या सकारात्मक यानी योग्यता का कर्म कर सकती है। इसलिए कोई भी बुद्धिमान व्यक्ति इस कथन को अस्वीकार करेंगे कि केवल ब्राह्मण ही सर्वश्रेष्ठ जाति है, क्योंकि चार जातियों में से यदि कोई भी सांसारिक मामलों यानी मोह माया को छोड़कर भिक्षु बन जाते हैं तो भिक्षु जीवन के अनुशासन और संघर्ष से वे अरहंत यानी मोक्ष को प्राप्त कर सकते हैं। आगे बुद्ध जी कहते हैं कि जिस व्यक्ति ने पाप का रास्ता छोड़ दिया है, मोह माया को छोड़ दिया है, वह जन्म के बंधन को तोड़कर सत्य ज्ञान के कारण मुक्त हो सकता है और वह सत्य ज्ञान धम्म पर आधारित होना चाहिए।
इसके अलावा बुद्ध यह भी साबित कर रहे हैं कि धम्म यानी कॉस्मिक लॉ एंड ऑर्डर या सत्य ज्ञान वास्तव में जीवन की सभी चीज़ों में सबसे अच्छी चीज़ है। बुद्ध तब बसेठा को सलाह देते हैं कि जो कोई भी व्यक्ति पूर्ण श्रद्धा से Tathagata, the title of the body of Dhamma और गॉड में विश्वास रखता है, वह यह घोषणा कर सकता है कि वह धम्म से पैदा हुए हैं, धम्म के मुख से पैदा हुए हैं, वह भगवान का बच्चा है और धम्म का उत्तराधिकारी है। इसलिए तथागत की उपाधि ब्रह्मा के शरीर के समान मानी जाएगी। अब देखिए जीवन की शुरुआत कैसे हुई, इसके बारे में बताते हैं। ये सेकंड पार्ट आप सुनता है ओरिजिन ऑफ लाइफ। अब देखिए सुत्त के दूसरे भाग की शुरुआत किससे हुई है, तो सुत्त के दूसरे भाग में बुद्ध इस कहानी को इस कहानी को बताते हैं कि कैसे पृथ्वी पर मनुष्य का जन्म हुआ। बुद्ध यह भी बताते हैं कि बहुत पहले पृथ्वी पर ना तो उजाला था और न ही किसी प्रकार की प्रकृति आ, किसी प्रकार की प्रकृति थी। एक लंबी अवधि तक चंद्रमा और सूर्य तक भी नहीं देखे गए थे, जिस वजह से पृथ्वी पर रात और दिन नहीं थे। चारों ओर सिर्फ अंधेरा ही अंधेरा था। धरती पर सिर्फ पानी रूपी द्रव्य ही था और उस पानी पर धीरे धीरे वक्त के साथ रासायनिक परिवर्तन हुए और पानी के ऊपर एक परत सी जम गई, ठीक उसी तरह जिस तरह उबले हुए दूध पर परत जम जाती है। पानी पर उस परत का, का एक रंग था, उसमें खुशबू और बहुत मीठा स्वाद भी था, जैसे जंगली शहद में होता है। उसी परत से कोशिका रूपी जीवों का विकास होने लगा, ठीक वैसे ही जैसे कीड़ों का जन्म गंदे पानी में होता है। जैसे जैसे पानी कम होता गया, इन जीवों की त्वचा मजबूत व मोटी होती गई, जिसके कारण भिन्न भिन्न प्रकार के तरल कोशिकाओं की उत्पत्ति हुई। क्या हुआ? जिसके कारण भिन्न भिन्न प्रकार के तरल कोशिकाओं की उत्पत्ति हुई, क्योंकि जैसे जैसे पानी कम होता गया तो जीवों की त्वचा मोटी और मजबूत होती गई और इसके कारण भिन्न भिन्न प्रकार के तरल कोशिकाओं की उत्पत्ति हुई। शुरू शुरू में किसी भी प्रकार की पहचान महिला या पुरुष की नहीं थी। जीव सिर्फ जीव के रूप में ही जाना जाता था। महात्मा बुद्ध कहते हैं कि प्रारंभ में किसी भी प्रकार की जीव की पहचान महिला या पुरुष के रूप में नहीं की गई थी, क्योंकि जीव सिर्फ जीव के रूप में ही जाना जाता था। फिर जैसे जैसे समय बीतता गया, अचानक सूरज और चंद्रमा को देखा गया और पृथ्वी पर रात और दिन भी शुरू होने लगे। जब चंद्रमा और सूरज को देखा गया तो पृथ्वी पर रात और दिन की उत्पत्ति भी शुरू हो गई। फिर जैसे जैसे रात और दिन स्पष्ट होते गए, वैसे वैसे मौसम और वर्ष भी दिखाई देने लगे।
उन जीवों का शरीर अभी भी मोटे आकार का था। तो देखिए, सूर्य और चंद्रमा की उत्पत्ति हुई, फिर पृथ्वी, सूर्य और चंद्रमा की उत्पत्ति के परिणाम स्वरूप पृथ्वी पर दिन और रात की शुरुआत हुई और फिर जैसे जैसे रात और दिन स्पष्ट होते गए वैसे वैसे मौसम और वर्ष भी दिखाई देने लगे और उन जीवों का शरीर वैसा ही मोटा था। बहुत लंबे समय के बाद कीचड़ जैसे पदार्थ उनके शरीर से समाप्त होने लगे। फिर जब जैसे जैसे समय अंतराल बढ़ता गया वैसे वैसे कीचड़ जैसे पदार्थ उनके शरीर से समाप्त होने लगा। फिर मशरूम की तरह के पौधे इतनी तेज़ी से बढ़ने लगे कि उन्होंने कीचड़ रूपी महासागर को जंगल में बदल दिया। प्राणियों ने उस मशरूम रूपी पदार्थ को भी खाना शुरू कर दिया। उन प्राणियों ने उन मशरूम रूपी पदार्थ को खाना शुरू कर दिया और उन्हें यह स्वादिष्ट लगने लगा, जैसे मीठा शहद और दूध। अब उनका शरीर इनको खा, इनका भोज, इनका भोज्य पदार्थ के रूप में सेवन करने के बाद उन प्राणियों का शरीर और अधिक कठोर होने लगा तथा धीरे-धीरे उन्हें आकार भी मिलता गया। एक और बहुत लंबे समय के बाद मशरूम भी समाप्त होने लगे और उनकी जगह कशावा या सलजम जैसे पौधे ने ले ली। जब मशरूम समाप्त हो गए तो उनकी जगह कशावा या सलजम जैसे पौधे ने ले ली। वे पौधे भी रात दिन उन जीवों का पालन पोषण करने लगे। जैसे जैसे मौसम और धूप से उनके शरीर में परिवर्तन होने लगे, वे एक दूसरे से भिन्न होते गए और अंतर की अवधारणा उत्पन्न हुई। अब इसके उपरांत उन जीवों में अंतर की अवधारणा उत्पन्न हुई। स्त्री पुरुष, सुंदर एवं और कुरूप की अवधारणाओं का जन्म होने लगा। उसके बाद चावल रूपी पदार्थ की उत्पत्ति पृथ्वी पर होने लगी। देखिए, मशरूम के बाद सलजम की उत्पत्ति हुई और सलजम जब खत्म हो गए तो उनके उसके बाद चावल रूपी पदार्थ की उत्पत्ति पृथ्वी पर होने लगी। बुद्ध जी ये बता रहे हैं जीवन की उत्पत्ति के अंतर्गत। इस समय तक प्राणियों का शरीर सूक्ष्म रूप से विकसित हो गया था। नर और मादा में पहले से ही अंतर था। पुरुषों का शरीर महिलाओं के साथ विपरीत हो गया। ठीक है, जो पुरुषों का शरीर था वो महिलाओं के विपरीत हो गया। फिर वे एक दूसरे के लिए गहराई से आकर्षित होने लगे। जुनून और इच्छा पैदा हुई और वे यौन संबंधों में लग गए थे। जिन लोगों ने यौन क्रिया में लिप्त किसी जोड़े को देखा, उन्हें डांटा और आमतौर पर उस जोड़े को एक निश्चित अवधि के लिए गांव में प्रवेश करने से मना किया। इसके कारण भोगी जोड़े ने बंद आवासों का निर्माण किया जहां वे यौन गतिविधि में लिप्त रहते थे। देखिए, उपयुक्त विवेचन से क्या निष्कर्ष निकलता है कि महात्मा बुद्ध राज की उत्पत्ति के दैवी सिद्धांत का खंडन करते हैं। जो महात्मा बुद्ध थे उन्होंने राज्य की उत्पत्ति के दैवी सिद्धांत का खंडन किया इस Aggannasutta के द्वारा और राज्य की उत्पत्ति का वैज्ञानिक और विकासवादी सिद्धांत का प्रतिपादन किया।
ये मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है, तो इसे चाहे तो आप लोग वीडियो को पॉज करके नोट डाउन कर सकते हैं कि Aggannasutta में महात्मा बुद्ध ने राज्य की उत्पत्ति के दैविक सिद्धांत का खंडन किया और वैज्ञानिक और विकासवादी सिद्धांत का प्रतिपादन किया जीवन की उत्पत्ति के बारे में। अब देखिए, जब birth of social order and castes, ये थर्ड पार्ट है Aggannasutta का। तो तीसरे भाग में बुद्ध ने जाति यानी कास्ट की उत्पत्ति और उसके उनके शीर्षक और समाज व्यवस्था में उनके कार्यों के बारे में बताया है, जो बुद्ध के समय में भी प्रभावी थे। महात्मा बुद्ध ने प्रचलित धारणा का खंडन करते हुए कहा कि यह किसी भी तरह संभव नहीं कि किसी व्यक्ति का जन्म मुख, किसी का पेट तो किसी का पैरों या भुजाओं से हुआ है। महात्मा बुद्ध ने इस बात का पूरी तरह से खंडन किया कि किसी भी का भी किसी का भी जन्म, किसी भी प्राणी का जन्म किसी व्यक्ति के मुख, पेट या पैरों या भुजाओं से नहीं हुआ है। सभी का जन्म एक ही प्रकार से हुआ है। और उन्होंने जाति की उत्पत्ति का आवश्यकता सिद्धांत यानी नीड थियरी ऑफ कास्ट का प्रतिपादन किया, जो कि निम्नलिखित प्रकार से है। आगे हम वर्णन करेंगे कि किस प्रकार से इन जातियों का जो चार वर्ग थे, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, उनकी उत्पत्ति किस प्रकार से हुई, इसके बारे में अब हम चर्चा करेंगे। तो इसमें सबसे पहले जो चर्चा है वह है खटिया या क्षत्रिय जाति की, जो कि शासक होते थे। देखिए, खटिया एक पाली शब्द है जिसका अर्थ होता है आज के क्षत्रिय से इसका अर्थ लिया जाता है। चावल के पौधे, जैसा कि पहले भी उल्लेख किया गया था कि अलग-अलग भूखंडों में बढ़ने लगे। जो चावल रूपी जो पौधे थे वो अलग-अलग भूखंडों में बढ़ने लगे और लोगों ने ज़मीनों को विभाजित करना और एक दूसरे के चावल के गुच्छे को काटना शुरू कर दिया। वे अपने स्वयं के क्षेत्र में चावल उगाने में व्यस्त हो गए। इसके उपरांत वे अपने स्वयं के क्षेत्र में जो उनका निर्धारित भूभाग था उसके अंतर्गत वे चावल उगाने में व्यस्त हो गए। फिर जैसे जैसे बुराई और लालच पैदा हुआ, ऐसे लोग भी थे जो दूसरों की फसलें चुराना शुरू कर देते थे, क्योंकि उनमें बुराई और लालच की भावना ने अपना आवास बना लिया था। तो ऐसी अवस्था में वे लोग दूसरों की फसलें चुराना शुरू कर देते थे। तो सबसे पहले कृषक लोगों ने केवल अपराधी यानी चोरों को ये चेतावनी दी और अपराधियों ने वादा किया कि वह उसे फिर से ऐसा नहीं करेंगे। लेकिन जब इन चोरों द्वारा कई बार दोहराया गया, इस बात को कई बार दोहराया गया, तो लोगों ने उसे पत्थर और लाठी से मारना शुरू कर दिया। तो इसके उपरांत यहीं से सजा के रूपों रूपों की उत्पत्ति होती है। जब सजा, कहाँ से सजा की उत्पत्ति हुई? क्योंकि जब बार-बार चोर उसी कृत्य को दोहराते थे तो फिर उनकी इस कार्य को रोकने हेतु उन्हें सजा दी लगी, दी जाने लगी और इस, इसके परिणामस्वरूप उन्हें पत्थर और लाठी से मारना शुरू कर दिया गया। तो इसके उपरांत यहीं से सजा के रूपों की उत्पत्ति होती है।
इसके उपरांत लोगों ने यह सोचना शुरू कर दिया कि उन्हें अपने समाज में होने वाले हर प्रकार के अपराध और दुराचार या दुरुपयोग पर ध्यान देना जरूरी है, क्योंकि समाज में ज़्यादातर लोग जो थे वो पहले से ही ज़्यादा, क्योंकि वे इस प्रकार के अपराध से, इस प्रकार की चोरी से, इस प्रकार के अनाचार से बचना चाहते थे, तो उन्होंने इस पर ध्यान केंद्रित किया, क्योंकि वे पहले ही अपनी जागीर को जोड़ने और बढ़ाने में लगे थे, तो उन्हें इस प्रकार के कृत्य को जो चोर उनकी, उनके उपज चुराने लगे थे, तो उन्हें रोकने के लिए एक उपाय सोचना था। इसलिए उन्होंने क्या किया, किसी ऐसे व्यक्ति को नियुक्त करने की बात सोची जो सही और गलत में भेद कर सके और उसे सुधारने के लिए अपराधियों को चेतावनी दे, क्योंकि जो व्यक्ति चोरों को सजा देगा और बदले में लोग उन्हें अपने चावल का एक हिस्सा दे देंगे। उन्होंने ये कहा कि जो भी व्यक्ति चोरों को सजा देगा तो उसके बदले में वे, वे लोग अपने चावल का एक हिस्सा उस व्यक्ति को देंगे। इसलिए वे निष्पक्ष, अभय और सबसे अधिक पसंद किए जाने वाले और सबसे बुद्धिमान व्यक्ति के पास गए और उसे चावल के एक हिस्से के रूप में इनाम देकर न्याय करने और कानून को पारित करने के लिए नियुक्त किया। इसके उपरांत नियुक्त व्यक्ति इस कार्य के लिए सहमत हुआ और लोगों ने उसे महासम्मत का शीर्षक या उपाधि प्रदान की, जिसका अर्थ होता है लोगों की पसंद। महासम्मत का क्या अर्थ होता है? लोगों की पसंद। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आप लोग चाहें तो नोट डाउन करते चलिएगा। फिर उन्होंने उसे दूसरा शीर्षक भी दिया। क्या शीर्षक दिया? खटिया, जिसका अर्थ होता है चावल की खेती के भगवान। खटिया का क्या अर्थ होता है? चावल की खेती के भगवान। इसे भी आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा, ये सब मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है। और अंत में तीसरा शीर्षक राजा दिया, जिसका अर्थ होता है लोगों को धम्म या सत्य के रास्ते पर ले जाना। तो इस प्रकार से जो क्षत्रिय वर्ग थे उसकी तीन उपाधि उन्होंने प्रदान की। पहली थी महासम्मत की उपाधि, जिसका अर्थ होता है लोगों की पसंद। दूसरी उपाधि थी खटिया, जिसका अर्थ होता है चावल की खेती के भगवान। और तीसरी उपाधि थी राजा, जिसका अर्थ होता है लोगों की धम्म, लोगों को धम्म यानी सत्य के रास्ते पर ले जाना। अब देखिए ब्राह्मण जाति की उत्पत्ति कैसे हुई, इसका वर्णन हम करेंगे, इसका हम अध्ययन करेंगे। तो जो ब्राह्मण जाति थी, तो इसके उपरांत क्षत्रिय, जब क्षत्रिय वर्ग की या क्षत्रिय जाति की उत्पत्ति हो गई तो इसके उपरांत ब्राह्मण जाति की उत्पत्ति कैसे हुई? तो सभी लोगों के बीच में से कुछ सोचना शुरू करते हैं, सभी लोग इसके बीच में से कुछ सोचना शुरू करते हैं कि बुरे काम समाज में बढ़ गए हैं, जैसे चोरी, झूठ, हत्याएं, यौन शोषण, दंड और निर्वासन। अब हम लोगों को बुराई और अयोग्य चीज़ों को समाज से उखाड़ फेंकना चाहिए। इसी से ब्राह्मण शब्द आया। इसका अर्थ है वे लोग जो बुराई और अपवित्र चीज़ों का त्याग कर रख देते हैं, उन्होंने मोक्ष माया छोड़ दी है और जंगलों में चले गए हैं और वहाँ झोपड़ियों की स्थापना की और वहाँ पे ध्यान यानी मेडिटेशन कर रहे हैं। और वे लोग जो सुबह और शाम केवल भोजन लेने के लिए शहर आते थे और भोजन इकट्ठा करने के बाद वापस अपनी उन्हीं झोपड़ियों में लौट जाते थे, ध्यान में मग्न हो जाते थे। तो इसके अंतर्गत उन्होंने ऐसे लोगों का ही चुनाव किया जो कि सांसारिक मोह माया से पूरे तरह से परित्यक्त जीवन जीते थे, जिनका समाज के मोह माया से किसी प्रकार का कोई संबंध नहीं था और जो समाज से अलग जंगल में रहते थे, मोह माया का त्याग कर दिए थे और वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ ध्यान में केंद्रित थे। लोगों ने ध्यान यानी मेडिटेशन करने वाले लोगों को जयंती या झायका कहना शुरू कर दिया। तो लोगों ने ऐसे व्यक्तियों को जो ध्यान में मग्न रहते थे उनको जयंती या झायका कहना शुरू कर दिया। इसके विपरीत कुछ अन्य लोग भी थे जो जंगल में झोपड़ियों में ध्यान या निवास नहीं कर सकते थे, इसलिए वे शहरों में बस गए थे। उन्होंने ध्यान नहीं किया, लेकिन पुस्तकों का संकलन यानी राइटिंग ऑफ बुक्स किया। लोगों ने उन्हें अजायका कहा, जिसका अर्थ होता है वे लोग जो मेडिटेशन यानी ध्यान नहीं करते हैं। तो ये तो हो गया ब्राह्मण जाति, ठीक है। ये सब नोट करते जाइएगा कि किन लोगों, जिन लोगों ने ध्यान नहीं किया उनको क्या उपाधि प्रदान की गई थी, अजायका। अब देखिए वैश्य जाति की उत्पत्ति और सुड्डा यानी शूद्र जाति की उत्पत्ति कैसे हुई। वैश्य, वैश्या यानी वैश्य या व्यापारी और सुड्डा यानी शूद्र या शिकारी। जो लोग परिवारों और कस्बों में बसे थे उनमें से कुछ लोगों ने अलग-अलग प्रकार के व्यापार और व्यवसायों को अपनाना शुरू कर दिया। इनमें से शेष लोगों ने शिकार के काम को प्राथमिकता दी। सुड्डा यानी शूद्र जाति सुड्डा शब्द से आई है, जिसका अर्थ है वे लोग जो शिकार के लिए बल पर जीवित हों, जो कि सिर्फ और सिर्फ शिकार के बल पर जीवित हों, उन्हें सुड्डा या शूद्र जाति कहा जाता था। अंत में बुद्ध कहते हैं कि ब्राह्मण, खटिया, वेश्या और सुड्डा ये सभी जातियां लोगों के कर्म से उत्पन्न हुई हैं और या ब्रह्मा के शरीर से उत्पन्न नहीं होती हुई हैं। तो इस प्रकार से बुद्ध जी ने कहा कि जो जातियों का निर्धारण हुआ है वो उनके सिर्फ और सिर्फ उनके कर्मों के अनुसार उनका निर्धारण हुआ है, ना कि इस प्रकार से हुआ है कि वे ब्रह्मा के किसी भी शरीर से, किसी अमुक शरीर से उत्पन्न हुए हैं। तो ये कहना सिर्फ और सिर्फ निरर्थक बात है, क्योंकि इन जातियों की उत्पत्ति सिर्फ और सिर्फ कर्मों से हुई है। इस प्रकार बुद्ध के वचनों को सुनकर वशिष्ठ और भारद्वाज यानी वसेठा और भारद्वाज ने, वसेठा कौन थे? वशिष्ठ और भारद्वाज ने आनंदित होकर प्रवचन समाप्त किया। देखिए जो सुत्त का मूल्यांकन अब हम करेंगे तो उसके अंतर्गत हमने क्या देखा कि जीवन की उत्पत्ति कैसे हुई है, फिर ये जो ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र ये चार जातियां हैं उनकी उत्पत्ति कैसे हुई है। तो इसके अंतर्गत हमने जाना कि उनकी उत्पत्ति सिर्फ और सिर्फ किया, किससे हुई है, एक जो सोशल नीड था, जो सामाजिक आवश्यकता थी, तो सामाजिक आवश्यकता के अनुसार जो उन्होंने कर्म किए तो उस कर्म के आधार पर उन जातियों का निर्धारण हुआ। ठीक है, जो सत्य और सत्य का ज्ञान रखते हैं, जो सांसारिक मोह माया से विरक्त रहते हैं, तो वैसे वे वर्ग कौन थे? ब्राह्मण थे। जो लोगों की रक्षा करते हैं हर प्रकार के अन्याय से, वो वे वर्ग कौन थे? क्षत्रिय थे। और जो व्यवसाय करते थे वो क्या थे? व्यापारी थे, यानी वैश्य थे, वैश्या थे। और जो सुड्डा थे वो ऐसे लोग थे जो शिकार के आधार पर अपना जीवन यापन करते थे, तो उन्हें सुड्डा कहा गया। अब देखिए सुत्त का मूल्यांकन कहा गया कि कैसे किया जा सकता है। देखिए, जहाँ एक और बुद्ध द्वारा बताई गई दुनिया की शुरुआत की कहानी को एक मिथक माना जाता है, तो वहीं दूसरी ओर इसके पीछे दिए गए वैज्ञानिक तर्क को भी कोई वैज्ञानिक प्रयोग किए बिना नकार नहीं सकता, क्योंकि इस क्षेत्र में बुद्ध की गहन अंतर्दृष्टि विज्ञान या ब्रह्मांड विज्ञान पर आधारित है, जो आधुनिक बिग बैंग सिद्धांत से मिलती जुलती है। जो बिग बैंग थ्योरी है उस सिद्धांत से मिलती जुलती है महात्मा बुद्ध की फिलॉसफी। तो इसे वैज्ञानिक आधार पर कभी भी इसकी अवहेलना नहीं की जा सकती है। देखिए, जो महात्मा बुद्ध का दूसरा योगदान है वो सामाजिक संरचना की उत्पत्ति के बारे में जो उन्होंने प्रवचन दिया है उसके, उससे रिलेटेड है, क्योंकि वास्तव में ये अपने युग का क्रांतिकारी विचार था। बुद्ध ने मानव जाति में उत्पत्ति की समानता को बताया कि सभी की उत्पत्ति का एक ही स्रोत है, चाहे उनमें लिंग, रंग या शारीरिक बनावट में जैसा भी अंतर हो। बुद्ध ने इस बात पर भी जोर दिया कि सामाजिक संरचना स्वैच्छिक या मानक मानव के द्वारा बनाई गई है और ईश्वरीय आदेश के आधार पर नहीं हुई है। इसकी उत्पत्ति ईश्वरीय आदेश के आधार पर नहीं हुई है, जैसा कि कुछ लोगों ने दैवी सिद्धांतों के अंतर्गत इसका वर्णन किया है कि जीवन की उत्पत्ति दैविक सिद्धांतों के द्वारा हुई है। राजशाही भी स्वेच्छा यानी लोगों की अपनी इच्छा से बनती है और लोग सबसे धर्मपरायण और योग्य व्यक्ति का चुनाव राजा के रूप में करते हैं, जिनमें लोकतंत्र और गणतंत्र की अवधारणा स्पष्ट रूप से दिखाई देती है, जिसमें राजा सामाजिक व्यवस्था को सुधारने के लिए अपने पुरस्कार के रूप में चावल का हिस्सा स्वीकार करता है, जिससे टैक्स कर की अवधारणा भी विकसित हुई। इसी से क्या हुई? टैक्स या कर की अवधारणा भी विकसित हुई, क्योंकि राजा जो है वो लोगों की रक्षा करने के लिए कि लोगों की रक्षा करने के, के रूप में पुरस्कार के रूप में एक चावल का हिस्सा स्वीकार करता है, तो यहीं से टैक्स या कर की उत्पत्ति हुई। रिचर्ड ग्रोम्बिच के अनुसार सुत्त इस बात का पुख्ता सबूत देता है कि यह पूरी तरह से जाति व्यवस्था के दैविक स्वरूप के बारे में ब्राह्मणवादी दावों के एक व्यंग्य के रूप में स्थापित किया गया था, जो ब्राह्मणवादी जाति व्यवस्था की धज्जियां उड़ाता है। जो Aggannasutta है वो ब्राह्मणवादी जो उत्पत्ति है उनकी धज्जियां उड़ाता है। तो ये जो फैक्ट हैं ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट फैक्ट हैं जो जो कि मैंने अपने वीडियो लेक्चर के माध्यम से आपके सामने प्रस्तुत किया है।
अगर आपको ये वीडियो लेक्चर पसंद आ रहा है तो आप लोग इस वीडियो लेक्चर को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, क्योंकि आपके द्वारा शेयर करने से ही ये अन्य नीडफुल स्टूडेंट्स तक पहुंच सकता है। आप लोग लाइक ज़रूर से किया करिए, क्योंकि आपके द्वारा किया गया लाइक मुझे बहुत अधिक मोटिवेट करता है और मैं इसी तरह से मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर आपके सिलेबस से रिलेटेड आपके सामने प्रस्तुत होती रहूँगी। इसे अधिक से अधिक शेयर करिए और मेरे चैनल पर अगर आप लोग नए आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल और बेल के आइकन पर क्लिक करके कर दीजिएगा ताकि आने वाले मेरे सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। इसके साथ ही आपसे विदा लेती हूँ, तब तक के लिए बाय।